ओम सिरीगनी सायनम दूस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दूस्तू आज कीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार नवंबर सौंबार की रासी फल के बारे में कीह दिन ओम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा, किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलि दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा कुम राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजेटिव रहने वाला हैं दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहोग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा आने वाले समय में पदोन्ती के रास्थे खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिनें अपना कर आप कारस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निविस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है काम काज से सम्बंदित किसी मित्र से भी सम्बंद अच्छे हो सकते हैं या दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावरन रहेगा सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयोग मिल सकता है यदि आप घर-परिवार के साथ किसी कारे को करने का प्रतन करते हैं तो वह है भी आज सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत डिप्रसन रहेगा दोस्तो साथि-साथ यदि आप नोकिरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रैतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कार्य वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेश करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको क्याम या भी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने करेचित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्ने पहलूँ पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परिजनों को खलीगी साथिसाथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्ने था आपके कारण अले में आपको परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है कारण सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवशकता होगी साथि साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तैयार करना चाहिए ताकि प्रती कूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहा सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सु और के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अन्यता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सहयोग हो सकता है जया दोस्तों आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इस से आपके प्रेम जीवन में मधुरता और बढ़ दी होगी जया दोस्तों प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथे साथ यदि आप क प्रेपोज कर सकते हैं आज का दिन आपके लिए बहुती लकी सावित होने वाला हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज ग्रेहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के यो बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धनलाब केश्टिती रहेगी विध्यार्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तों साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो लिए भविस्ये में आगे चल कर काफी लाबदाएक साभित होगा या दोस्तों दंगे लेंदेन के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साभित होने वाला है दोस्तों कारे च्छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारभार की भी अदिक्ता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिति रहेगी नौक्री में भी तरक्की के योग आप के लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशे सुलूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वैयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपए क्या हैं दोस्तो आज आप इश्नान आदिशे निरवत्र होने के बाद भगवान शिव को जल में सफेद तिल मिलाकर अर्पित करें और साथी साथ महा मृतिजय मंत्र का एक सो आठ बार जाप आप रुद्रक्ष की माला से अवश्य करें ज्यां दोस्तो ऐसा करने मातर शेही भगवान भुलेनात बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशन योकांत करेंगे और आपके समस्त मौनों कामने भगवान भुलेनात के आशिरवास से अवस्य ही बूर्ण होंगी और आपके सबी कारने बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान भुलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो शच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भुलेनात तवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद